जय भीम, नमो बुद्धाय साथियों। आज हम बात करने वाले हैं तथागत गौतम बुद्ध के पंचशील ध्वज के बारे में। बौद्ध धर्म ध्वज, पंचशील ध्वज क्या है? पंच का अर्थ होता है पांच और सील का अर्थ होता है आचरण। पंचशील ध्वज पांच सीलों, तथागत गौतम बुद्ध के पांच सीलों को दर्शाता है। पंचशील के बारे में बात करते हैं, पांच सील कौन कौन से हैं। पहला सील होता है मैं अकारण प्राणी हिंसा से दूर रहने की शिक्षा ग्रहण करता हूँ। दूसरा सील होता है मैं बिना दी गई वस्तु को ना लेने की शिक्षा ग्रहण करता हूँ। तीसरा सील होता है मैं काम भावना से विरत रहने की शिक्षा ग्रहण करता हूँ। चौथा सील होता है मैं झूठ बोलने और चुगली करने से विरत रहने की शिक्षा ग्रहण करता हूँ। और पांचवा सील होता है मैं कच्ची पक्की शराब, नशीली वस्तुओं के प्रयोग से विरत रहने की शिक्षा ग्रहण करता हूँ। पंचशील ध्वज में पांच रंग होते हैं, जो पहले खड़े अर्थात बाएं से दाएं और उसके साथ पांच लेटे हुए अर्थात ऊपर से नीचे की ओर दिखाए गए हैं। पांचों रंगों की विशेषताएं अलग-अलग हैं। जो पहला रंग होता है नीला होता है। नीले रंग व्यापकता, एकता, समता और समानता का प्रतीक होता है। दूसरा रंग पीला होता है। पीला रंग प्रेम, दया और करुणा का प्रतीक होता है। तीसरा रंग लाल होता है। लाल रंग आत्मविश्वास, आत्मनिर्भरता, आत्मसम्मान और दृढ़ संकल्प का प्रतीक होता है। चौथा रंग सफ़ेद होता है। सफ़ेद रंग सत्य, सादगी, मधुरता, स्वच्छता और बंधुत्व का प्रतीक होता है। पांचवा सील, पांचवा रंग केसरिया होता है। केसरिया रंग त्याग, क्षमाशीलता और आत्मचिंतन का प्रतीक होता है। तो मैं उम्मीद करता हूँ आप पंचशील ध्वज के बारे में समझ गए होंगे कि पंचशील ध्वज की क्या विशेषताएं हैं, क्यों इसमें पांच रंग होते हैं। और इस तरह की ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब।